नमस्कार दोस्तों, राम कैलाश दोस्तों, pratapgarh blogs में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा भिंडी की बुआई हमें किस महीने से करना चाहिए जिससे कि हमारी भिंडी का ग्रोथ अच्छे से हो, अच्छे से फूल फूल लगे, अच्छे से फल लगे। ऐसा दोस्तों अक्सर देखने को मिल रहा है कि हमारे जो भी किसान भाई हैं काफ़ी जो है चिंतित रहते हैं, काफ़ी कमेंट आता है कि सर जी हमें इसके बारे में बताइए, हमें भिंडी की बुआई कब से स्टार्ट कर देना चाहिए, हमें बुआई कब से करना है। तो काफ़ी जो है हर महीने का लोग मतलब कमेंट आता है कि इस मंथ करें, अगले मंथ करें, यानी कोई अक्टूबर में बोलते हैं, कोई नवंबर में बोलते हैं, कोई दिसंबर में बोलते हैं। तो आज दोस्तों हम आप लोगों को क्लियर कट बताने वाला हूं कि हमें जो है भिंडी की बुआई किस महीने से स्टार्ट करना चाहिए। तो इसके लिए दोस्तों क्या है कि आपको खेत अपना जो होता है अच्छे से बना लेना है। उसमें जो मिट्टी होती है भुरभुरी हो बहुत बढ़िया होता है। कहीं पर देखा जाता है कठोर मिट्टी होती है, तो जो कठोर मिट्टी होती है तो वहाँ पर अंकुरित में थोड़ा दिक्कत होता है। जो पौध निकलता है, हम बीज डाल देते हैं, वो बीजाई कर देते हैं, तो उसमें क्या है अंकुरित में दिक्कत होती है। तो अंकुरित कोई निकलता है, कोई दब जाता है, कोई नहीं निकल पाता, तो उसके लिए भुरभुरी मिट्टी है तो बहुत बढ़िया से उसका जो है ग्रोथ देखने को मिलता है। भिंडी के दोस्तों अगर हम बुआई की बात करते हैं तो भिंडी के बुआई का वातावरण गर्म होना चाहिए और नम होना चाहिए। भिंडी की बुआई के लिए गर्म और नम वातावरण सबसे अच्छा माना गया है, सबसे बढ़िया माना गया है। उस समय क्या है, अगर गर्म वातावरण है और नम वातावरण है तो उस समय क्या है भिंडी अंकुरित के लिए बहुत बढ़िया माना गया है। और उसमें अगर तापमान की बात किया जाए कितना सेल्सियस तापमान होना चाहिए, तो 27 सेल्सियस से लेकर के 30 सेल्सियस तक तापमान होना ज़रूरी है। अगर दोस्तों 27 सेल्सियस से कम है तब क्या है अंकुरित बरोबर नहीं आएंगे, अच्छे से जो है अंकुरित नहीं होगा। अगर कोई अंकुरित हो भी जाएगा तो पौध ग्रोथ नहीं करेगा। और 30 के अगर ऊपर सेल्सियस चला जाता है तो भी जो अंकुरित में दिक्कत होगा भिंडी के। और 30 के अंदर होना चाहिए, 27 और 30 के बीच में तापमान उसका होना चाहिए तो बढ़िया होता है। तो इससे क्या है दोस्तों कि जैसे कि भिंडी की हम बुआई दो तरह से किया जाता है, यानी दो सीजन में। एक होता है ग्रीष्मकालीन, एक होता है वर्षा ऋतु। तो दोनों में हम जो है भिंडी की बुआई करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करूंगा ग्रीष्मकालीन के बारे में। तो ग्रीष्मकालीन की अगर हम बात करें तो उसमें कौन-कौन सा महीना आता है ग्रीष्मकालीन में। अगर ग्रीष्मकालीन के लिए हम जो है भिंडी की बुआई करना चाहते हैं, ज़्यादा फल और ज़्यादा फूल लेना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे बढ़िया फरवरी और मार्च मंथ है। तो फरवरी के शुरुआत में लेकर के मार्च के लास्ट तक के आप जो है भिंडी की बुआई कर सकते हैं। इससे क्या है दोस्तों कि उसका ग्रोथ अच्छा होगा, उसका जो है अंकुरित बढ़िया होगा और ज़्यादा से ज़्यादा वो जो है फल और फूल देगा। और दूसरा जो आता है दोस्तों वर्षा ऋतु के बारे में, जो वर्षा ऋतु में हम भिंडी की खेती करते हैं तो उस समय क्या है, वो जो महीना होता है भिंडी की खेती करने का, तो होता है जून और जुलाई, जो वर्षा ऋतु के लिए होता है। तो जून और जुलाई जो है सबसे बढ़िया महीना माना जाता है। शुरुआती जून से आप बुआई कर सकते हैं। मतलब होता है कि जैसे हम अगेती कर देते हैं, थोड़ा मान लो जून में कुछ लगा दिए, कुछ लोग जुलाई में लगा दिए, तो कभी-कभी देखने को मिलता है काफ़ी लोग जून में लगा दिए, तो उस समय क्या है कि जुलाई में कुछ लोग का ख़त्म हो जाता है या कुछ लोग को कुछ दिक्कत हो जाती है। तो क्या है कि कुछ हमें अगर पछर खेती करना चाहिए, कुछ जून और जुलाई दोनों में करें। अगर आपकी इच्छा है तो जून में ही कर सकते हैं या जुलाई में भी कर सकते हैं। तो ये वर्षा ऋतु के लिए है। तो जून जुलाई में सबसे बढ़िया और सबसे अच्छा माना गया है। इसके लिए दोस्तों भुरभुरी मिट्टी होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम एक एकड़ भिंडी की खेती करना चाहते हैं तो एक एकड़ खेत में कितना बीज लगेगा? अगर एक एकड़ खेत है आपका तो बीज की अगर हम बात करें तो एक से डेढ़ के जी बीज लगेगा, जो सीड्स होता है। और दोस्तों ये भी देखा गया है कि सीड्स किस कंपनी की है उसके वैरायटी ऊपर भी डिपेंड करता है, उससे भी कुछ कम और ज़्यादा जो है हो सकता है। तो अगर दोस्तों हम बात करते हैं एक पौध दूसरे पौध की दूरी की, तो 15 से 20 सेंटीमीटर किया जाता है। तो देखा गया है कि कई कई जगह पर अलग-अलग किसान अपने हिसाब से भी बिजाई करते हैं। तो, तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ऐसा वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आप दोस्तों कौन सी भिंडी की खेती कर रहे हैं हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, कौन सी वैरायटी है, कौन सी कंपनी है और आप किस महीने में भिंडी की बिजाई करते हैं। थैंक दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।